नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल में जिसका नाम है Sameer Pathshala. दोस्तों आज हम कवर करेंगे William Shakespeare की फोर्थ वीडियो हैं। जी हाँ, William Shakespeare ने टोटल सैंतीस प्ले लिखे हैं। इन सैंतीस प्ले में इसको William Shakespeare का लॉन्गेस्ट प्ले भी कहा जाता है क्योंकि इसमें चार हज़ार बयालीस लाइन्स हैं। दोस्तों प्ले को पढ़ने के लिए पहले हमें इसके करेक्टर्स के बारे में थोड़ा जानना होगा। दोस्तों सबसे पहले इसमें जो मेजर करेक्टर है वो है क्लाउडियस, किंग ऑफ डेनमार्क, जो अभी किंग ऑफ डेनमार्क है। इसके अलावा इसकी पत्नी गर्ट्रूड जो क्वीन ऑफ डेनमार्क है, और इनका एक पुत्र है Hamlet. Hamlet जो है वो प्रिंस ऑफ डेनमार्क है। दोस्तों जो गर्ट्रूड है वो Hamlet की रियल माँ है, बट जो क्लाउडियस है ये इसका चाचा है जिसने इसके पिता की हत्या करके इसकी माँ से शादी कर ली और फिर डेनमार्क का राजा बन गया। इसके पिता की हत्या कैसे हुई, कैसे इसने हत्या की, क्या क्या प्लानिंग थी, ये सब आपको कहानी के चलते पता चलेगा। इसके अलावा ये पूरा परिवार जो है वो किंग का हो गया, यानी कि इसके अलावा एक परिवार और भी है दोस्तों इसमें, वो है इसके दरबारी पोलोनियस का। पोलोनियस इनके यहाँ पे एक दरबारी है और इसका एक बेटा है लियर्टिस जो अभी फ्रांस में पढ़ाई कर रहा है, और ओफीलिया एक इसकी पुत्री है ओफीलिया जो बहुत ही खूबसूरत है। तो टोटल ये अभी तक छह करेक्टर हुए हैं दोस्तों। इन करेक्टर्स के बारे में आप पढ़ लेना ठीक से, अच्छे से, ध्यान से इस स्टोरी को सुनना, जिससे आपको ये करेक्टर्स सही से याद हो जाएं। और ये इस, जब मैं आपको सारे करेक्टर्स बता दूंगा तो मैं स्क्रीन पे सारे करेक्टर्स को एक साथ फ्लैश करूंगा, जिसका स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं, जिससे आपको ये करेक्टर याद रहें। इसके अलावा दोस्तों एक करेक्टर और है इसमें, होरेशियो। होरेशियो प्रिंस Hamlet का दोस्त है और दो चौकीदार भी हैं इसमें जिनको इस कहानी के अंदर बताया गया है। उनका नाम है मार्शलस एंड बर्नार्डो, जिन्होंने किंग Hamlet को, किंग Hamlet के भूत को सबसे पहले देखा था। ठीक है दोस्तों, ये इसके करेक्टर्स हो गए। मैंने मेजर मेजर करेक्टर्स आपको बता दिए हैं, जो आपको सही लगे करेक्टर, यानी कि इसमें दो चार करेक्टर और भी हैं जो माइनर करेक्टर हैं, आप उनको खुद से देख सकते हैं, लेकिन ये मेजर करेक्टर्स हैं। तो दोस्तों ये कहानी शुरू होती है सर्दियों की एक रात से, जब ये दो वॉचमैन मार्शलर्स एंड बर्नार्डो दीवार के पास चौकीदारी करते समय एक भूत को देखते हैं, और ये भूत को देखते हैं तो बहुत ज़्यादा डर जाते हैं। और जब डर जाते हैं तो ये जाते हैं जा-, भाग के होरेशियो के पास। होरेशियो से बोलते हैं कि भैया हमने दीवार के पास एक भूत को देखा है। पहले तो इस बात पे होरेशियो विश्वास नहीं करता, फिर होरेशियो इनके साथ जाके देखता है कि वहाँ पे सही में कोई भूत है या नहीं है।
जब होरेशियो वहाँ पे जाता है तो उन्हें भी एक भूत वहाँ पे दिखाई देता है और उस भूत की जो वेशभूषा है, जो कपड़े हैं पहना हुआ है, वो वही कपड़े उन्होंने पहने हुए हैं जो किंग Hamlet ने अपनी डेथ के टाइम पे पहने हुए थे। तो उसे ऐसा लगता है कि ये जो भूत है वो राजा Hamlet है, जिन्हें क्लाउडियस ने धोखे से मार दिया था। उनकी आत्मा यहाँ वहाँ महल में भटक रही है। तो दोस्तों उन तीनों ने डिसाइड किया कि वो ये बात Hamlet को बताएंगे। तो वो जाते हैं तीनों और Hamlet को लेके आते हैं कि भैया हमने दीवार के पास वहाँ भूत देखा है, ऐसा लगता है वो जैसे कि आपके पिता किंग Hamlet का भूत है, आप आओ और उनको देखो। तो भैया Hamlet भी चला जाता है वहाँ पे। Hamlet जाके देखता है कि वहाँ पे सही में कोई भूत है और वो दोनों आपस में बातचीत करते हैं। कौन? Hamlet और Hamlet के पिता का भूत। उनके पिता का भूत उन्हें बताता है कि उनकी नेचुरल डेथ नहीं हुई है, उनके भाई क्लाउडियस ने मेरी हत्या की है। जब मैं सो रहा था तो उन्होंने मेरे कान में जहर की बूंद डाल दी थी, जिसकी वजह से मेरी तबीयत खराब हुई और फिर मेरी मौत हो गई। उसके बाद उसने तुम्हारी माँ से शादी की और यहाँ का राजा बन गया। तो जो भूत है वो कहता है कि बेटा तुम्हें मेरी मौत का बदला लेना है। अब Hamlet ने जब ये सुना कि उसके फादर को मारा गया था तो वो बहुत ज़्यादा आग बबूला हो जाता है। लेकिन वो फिर दिमाग से काम लेता है कि मेरे गुस्से से ये सब सोल्व नहीं होगा। वो पहले इस सब चीज़ को पता लगाने की कोशिश करता है कि ऐसा हुआ भी था या नहीं हुआ था, ये सब चीज़ें सही हैं, सच हैं या नहीं हैं। ये सब चीज़ को पता लगाने के लिए वो अपने दिमाग में एक प्लान बनाता है। वो प्लान क्या है कि वो पागल होने का नाटक करता है। दोस्तों वहाँ पे जो अभी दो वॉचमैन हैं और उसका मित्र होरेशियो है, उनसे वो मना कर देता है कि आप इस भूत के बारे में किसी को भी नहीं बताओगे और आज के बाद आपको मेरा एक स्ट्रेंज बिहेवियर देखने के लिए मिलेगा। तो यहाँ से जो Hamlet है वो एक पागल होने का नाटक करता है। अपनी वेशभूषा, दशा, बात करने का तरीका लोगों से यही बना लेता है जैसे एक पागल का होता है, और वो ये सब करने में सक्सेस हो जाता है। वो सबको ये दिखा देता है कि वो पागल है। और दूसरी तरफ जो पोलोनियस का बेटा है वो उसको फ्रांस के लिए विदा कर रहा होता है, वो फ्रांस जा रहा होता है। और इसी के दौरान पोलोनियस अपनी बेटी ओफिलिया से कहता है, जो उससे प्यार करती है Hamlet से, कि अभी आपको Hamlet से अलग रहना है, उससे बातें नहीं करनी है, उससे मिलना नहीं है। और ये सब चीज़ें जाके वो किंग क्लाउडियस को भी बता देता है कि जो आपका पुत्र Hamlet है उसकी जो मैडनेस है, उसकी मैडनेस के पीछे ओफीलिया का प्यार है, कि वो ओफिया, ओफीलिया के प्यार में पागल हो गया है। तो ये सब चीज़ का पता लगाने के लिए Hamlet का पिता जो क्लाउडियस है इस टाइम पे, जो किंग ऑफ डेनमार्क है, वो Hamlet के क्लास फेलो को बुलाता है जिनका नाम रोजन क्रिंस एंड गिल्डन स्टर्न है। वो इन दोनों को बुलाता है और कहता है कि तुम दोनों जानने की कोशिश करो कि जो प्रिंस Hamlet है उसकी मैडनेस का एक्चुअली कारण क्या है। और दूसरी तरफ पोलोनियस से कहता है कि अगर ओफीलिया जो है उसके पागल होने का कारण है तो ओफीलिया को इससे मिलवाओ, अगर ऐसा सही में है तो फिर ये ठीक हो जाएगा। तो भैया यही सीन होता है, दोनों पोलोनियस और क्लाउडियस दोनों कहीं छुप जाते हैं और ओफीलिया को Hamlet से मिलवाते हैं। अब जब दोनों आपस में बात करते हैं तो इस कॉन्वर्सेशन को वो दोनों सही होते हैं। जब Hamlet ओफीलिया से बात करता है तो वो इसी तरह से अपने पागलपन को कंटिन्यू रखता है, वो सारी बातें इस तरह से ही करता है जो एक पागल करता है। तो इस सब के बाद क्लाउडियस कहता है कि नहीं, Hamlet की मैडनेस के पीछे ये कारण नहीं है। तो दोस्तों इसके बाद कुछ दिन ऐसे ही बीत जाते हैं, समय जाता रहता है, बहुत समय बीत जाता है। तो फिर क्या होता है, आ, एक ट्रैवलिंग एक्टर्स की मंडली, यानी कि जो लोग यहाँ से वहाँ घूमते हैं, प्ले परफॉर्म करते हैं, उनकी एक मंडली आती है डेनमार्क में। Hamlet उनके प्ले को देख के इतना प्रभावित हो जाता है कि वो जो एक्ट प्ले करते हैं वो ऐसे प्ले करते हैं जैसे कि कोई रियल प्ले हो रहा हो। तो Hamlet उन सबके साथ मिलके एक एक्ट को अंजाम देता है, एक प्ले को अंजाम देता है, जिसमें हूबहू वही स्टोरी, वही कहानी को दोहराया गया है जो उस भूत ने Hamlet को बताई थी कि मेरी हत्या मेरे कान में जहर डालने से की गई थी और वो और कोई नहीं, मेरा छोटा भाई क्लाउडियस है। तो वैसे ही एक प्ले परफॉर्म किया जाता है जिसमें किरदार का नाम, जो उसके एक्टर्स हैं उनका नाम थोड़ा चेंज कर दिया जाता है और एक ऐसा ही प्ले परफॉर्म किया जाता है जिसमें एक बंदा अपने बड़े भाई की हत्या करने के बाद उसकी वाइफ से शादी करता है और फिर उसकी सारा राजपाट या सारी संपत्ति को अपने नाम कर लेता है। तो जब ये परफॉर्मेंस की जा रही होती है और जो इंसान अपने बड़े भाई को मार देता है तो ये सब दृश्य देख के क्लाउडियस को गिल्ट फील होता है। क्लाउडियस वहाँ से उठ के चला जाता है और इस बात को होरेशियो एंड Hamlet दोनों नोटिस करते हैं। अब जब उसको गिल्ट फील होता है वो वहाँ से चला जाता है, तो ये कंफर्म हो जाता है कि जो भूत ने स्टोरी बताई थी वो एक सच्ची कहानी थी। Hamlet के पिता की मृत्यु इसी तरह से की गई थी जिस तरह से उस भूत ने बताया था। तो अब ये डिसाइड कर लेता है Hamlet कि मैं अब क्लाउडियस को मार दूंगा। वो अपनी तलवार उठाता है और क्लाउडियस के मारने के लिए चला जाता है। तो दोस्तों जब वो जाता है दूसरे कमरे में तो वो शांति के लिए क्लाउडियस पूजा कर रहा होता है। जो अभी प्ले से उसको अशांति मिली उससे बचने के लिए वो पूजा कर रहा होता है। तो Hamlet वहां पहुंच जाता है उसको मारने के लिए और उसको देखता है कि अभी तो क्लाउडियस पूजा कर रहा है और अगर इसमें पूजा करते समय मार दूंगा तो इसकी आत्मा स्वर्ग में चली जाएगी और कैसे भी करके फिर तो मेरे कोई मारने का फ़ायदा होगा ही नहीं इसको, तो मैं इसको थोड़ा इंतज़ार कर लेता हूँ, पूजा करने के बाद मार लूँगा। इसी दरमियान एक बुलावा आता है गर्ट्रूड से Hamlet के पास कि Hamlet आपको आपकी माँ ने बुलाया है। और ये सब चीज़ें पोलोनियस देख लेता है कि गर्ट्रूड ने Hamlet को बुलाया है, तो वो पहले ही गर्ट्रूड के कमरे में जाके छिप जाता है कि इन दोनों के बीच में जो बातें होंगी मैं वो सुन लूँगा। अब जब Hamlet की माँ ने बुलाया Hamlet को तो उसने कहा कि तुमने जो ये अपने पिता के साथ किया है वो सही नहीं किया है, तुमने उनका दिल दुखाया है। तो Hamlet गुस्से में अपनी माँ से कहता है कि क्लाउडियस मेरे पिता नहीं है, मेरे पिता मर चुके हैं और क्लाउडियस ने और तुमने उनको मारा है। क्योंकि Hamlet अभी बहुत गुस्से में है, उसने ये सब बोल दिया। तो उसकी माँ बहुत ज़्यादा घबरा जाती है कि Hamlet को ये सारी चीज़ें कैसे पता चल गई। तो वो भी डर जाती है कि कहीं Hamlet मुझे मार ना दे, तो वो हेल्प के लिए चिल्लाने लगती है। और जो पर्दे के पीछे छिपा हुआ पोलोनियस है जो इन सब ये सारी बातें सुन रहा है, वो भी बहुत डर जाता है। तो उसके होने की आहट Hamlet को लग जाती है। Hamlet सोचता है कि जो पर्दे के पीछे है वो कोई और नहीं, उसका चाचा क्लाउडियस है। तो वो अपनी तलवार उठाता है और घचाक से पोलोनियस के पेट में डाल देता है। पोलोनियस वहीं के वहीं मर जाता है। अब उसे पता तो था नहीं ये पोलोनियस है या क्लाउडियस है, उसने तो क्लाउडियस समझ के उसको मार दिया, लेकिन वो निकला कौन? पोलोनियस। अब वो तो एक जब मर्डर कर ही चुका है तो गुस्से में तो ऑफकोर्स होगा ही Hamlet. फिर वो अपनी माँ के पास आता है और बहुत ज़्यादा गुस्से में होता है।
तो उसी समय राजा Hamlet का भूत फिर से एक बार वहीं दिखाई देता है और वो कहता है कि तुम अपनी माँ को कुछ मत, कुछ नहीं कहो, कुछ मत कहो, जो भगवान है इनकी पनिशमेंट वही डिसाइड करेंगे। तो इतना सुनने के बाद Hamlet अपनी माँ को वहाँ से जाने देता है, लेकिन वो जो भूत है ना वो सिर्फ Hamlet को दिखाई देता है, ना कि गर्ट्रूड को। तो फिर गर्ट्रूड वहाँ से चली जाती है क्लाउडियस के पास। वो जाके बताती है कि Hamlet ने पोलोनियस का मर्डर कर दिया है। अब भैया Hamlet ने मर्डर तो कर दिया, लेकिन क्लाउडियस तो क्लाउडियस है, उसके दिमाग की भी घंटी बजती है। फिर वो भी Hamlet को मरवाने के लिए प्लान रचता है। वो सोचता है कि Hamlet को अब यहाँ से बाहर भेज दिया जाए कहीं और वहाँ पे उसको ख़त्म करवा दिया जाए। तो वो प्लान बनाता है। वो कहता है रानी गर्ट्रूड से और Hamlet को भी बुलवा के बोलता है कि अभी जो डेनमार्क के लोग हैं वो बहुत गुस्से में हैं क्योंकि तुमने एक दरबारी को, एक इनोसेंट दरबारी को मार दिया है, और बेशक तुम एक प्रिंस हो तो तुम किसी को ऐसे मार नहीं सकते, तो तुम्हें यहाँ सज़ा तो मिलेगी, उस सज़ा से बचने के लिए तुम्हें बाहर मैं भेज रहा हूँ। और उसके साथ उसके जो क्लास फेलो थे उनको भी भेजने का डिसीजन ले लेता है। Hamlet कहता है ठीक है जी, जो आप बोले। और जो उसके साथ जा रहे होते हैं लोग दोनों, रोजन क्रिंज एंड गिल्डनस्टर्न, उनको एक पत्र लिख के देता है और कहता है कि इस पत्र को बिना खोले तुम इंग्लैंड के राजा को दे देना। तो दोस्तों क्लाउडियस है, कुछ तो ऐसा होगा ही जो खतरनाक है उस पत्र के अंदर। जी हाँ बिल्कुल है। वो कह, उसमें लिखा होता है कि जैसे ही वो इंग्लैंड के राजा को मिलेगा, उसमें सारी बातें लिखी होती हैं कि उसने यहाँ पे दरबार में इस तरह से एक दरबारी को मार दिया है और हम तो इसे यहाँ सज़ा नहीं दे सकते क्योंकि ये यहाँ का प्रिंस है, आप उसे मार दो। इस तरह की बातें उसमें लिखी होती हैं। कुल मिला के Hamlet का चैप्टर क्लोज करने की बात होती है, पूरी तरह से उसको ख़त्म करने की बात होती है। तो दोस्तों कुछ डाकुओं ने जब जाते समय, जब वो इंग्लैंड जा रहे थे तो डाकुओं ने शिप पे हमला कर दिया और जो उसके क्लास फेलो थे उनको तो वहीं ख़त्म कर दिया, जो डिजर्व भी करते थे। और Hamlet वहाँ से बच निकला। जब वो बच निकला तो उसने एक पत्र लिखा अपने मित्र होरेशियो को और अपने घर वालों को कि भैया ऐसे ऐसे बात हो गई थी शिप पे, इसलिए मैं वापस आ गया। ठीक है जी, कोई बात नहीं, आ जाओ वापस। अब होरेशियो को ले, लेने जाता है होरेशियो उसको, चलो जी हमारा मित्र वापस आ गया है तो उसे लेने चलें। ठीक है जी, वो चला जाता है उसको लेने। जब वो वापस आ रहे होते हैं तो वो ग्रेव डिगर्स को पाते हैं, जो दो लोग कबर खोद रहे होते हैं।
अब जब कबर खोद रहे होते हैं उनको एक खोपड़ी मिलती है उस कबर में खोदते समय। तो जो वो खोपड़ी होती है दोस्तों, वो होती है योरिक की, जो जेस्टर था इनके दरबार में। Hamlet उसकी खोपड़ी को पहचान लेता है कि ये तो जेस्टर की खोपड़ी है। तो दोस्तों इसके बाद Hamlet के मन में एक क्वेश्चन और आता है कि ये कबर किसके लिए खोदी जा रही है। तो वो कबर खोदने वाले बताते हैं कि ये कबर जो है ओफीलिया के लिए खोदी जा रही है, जिन्होंने अपने फादर की डेथ यानी पोलोनियस की डेथ के बाद उनके ही गम में अपनी जान दे दी। अब कैसे जान दे दी ये तो नहीं पता। तो दोस्तों जान तो उन्होंने दे दी, लेकिन उनकी बॉडी को एक तालाब से निकाला गया। बॉडी को तालाब से निकाला गया और उनको यहाँ पे दफनाया जाएगा। और ये सब बातें जो उसका भाई ओफीलिया का भाई फ्रांस में रहता, रह रहा था उसको भी पता चल गई थी। तो ओफीलिया का भाई भी यहाँ पे आ गया डेनमार्क में, अभी अभी वो यहीं पे ही है। तो वो रो रहा होता है उसका भाई, क्योंकि उसके फादर की भी डेथ हो गई है और उसकी बहन की भी डेथ हो गई है। तो वो रो रहा होता है और उसको ये पता चलता है कि Hamlet ही उनकी, अ, मौत का कारण है। तो वो Hamlet से थोड़ी झड़प हो जाती है उसकी वहीं पे। तो कैसे भी करके क्लाउडियस वहां पहुंच जाता है और देखता है कि इन दोनों की आपस में झड़प हो रही है। तो वो उस जगह पे उन दोनों को शांत करता है कि अगर तुम्हें लड़ना ही है तो अच्छा मुकाबला लड़ो ना। तो एक मुकाबला रखा जाता है, तलवार का मुकाबला। दोस्तों उस तलवार के मुकाबले में लेयर्टिस को ले जाकर साइड में क्लाउडियस समझाता है कि मैं तुम्हारी तलवार पे जहर लगा दूंगा, जिससे तुम कैसे भी करके बस एक बार Hamlet को घायल कर देना। अगर तुम उसे मारने में भी सक्षम नहीं रहे तो उसको घायल कर देना, उसकी डेथ तो उस जहर से ही हो जाएगी। लेयर्टिस कहता है ठीक है भाई कर देंगे, लेकिन प्लान बी, क्योंकि क्लाउडियस तो क्लाउडियस है, प्लान बी भी वो रच लेता है कि ठीक है अगर किसी भी तरह से वो लेयर्टिस से बच गया, उसने मुकाबले को जीत लिया, तो एक शरबत तैयार किया जाता है दोस्तों जिसमें जहर मिला होता है। उसको जहर को अगर वो मुकाबला जीतेगा तो वो शरबत पिला देगा, तो Hamlet किसी भी तरह से खत्म हो जाएगा। तो दोस्तों इसके बाद वो मुकाबला चालू होता है तो लेयर्टिस लड़ते लड़ते उसको उस जहर लगी तलवार से घायल कर दी, कर ही देता है। अब जब लड़ते रहते हैं दोनों तो दोनों की तलवारें आपस में एक्सचेंज हो जाती हैं और वो उसको लेयर्टिस को मार देता है उससे। इसके बाद वो जो प्याला था, जहर का प्याला, वो गर्ट्रूड पी जाती है। उसको पता तो होता नहीं है इसके बारे में, और जब गर्ट्रूड पी जाती है तो वो मर जाती है।
अब Hamlet देखता है ये तो गर्ट्रूड भी मर गई और मैं भी मरने वाला हूँ, क्योंकि जिस तलवार से वो उसको जख्म लगाया गया था तो उस तलवार पे जहर था, ये Hamlet को पता चल जाता है। तो उसको लगता है कि अब मैं मरने तो वाला ही हूँ, लेकिन अपने मरने से पहले इस क्लाउडियस को तो मौत के घाट उतार ही देता हूँ। तो वो जाता है क्लाउडियस के पीछे भाग लेता है और उसको मार देता है। लेकिन Hamlet के पास भी बहुत टाइम कम होता है। वो अपने मित्र होरेशियो को बुलाता है और होरेशियो उसे अपनी बाहों में लेके बैठता है, रोता रहता है और कहता है कि दोस्त मैं भी तुम्हारे साथ मरना चाहता हूँ। तो Hamlet उसको समझाता है कि नहीं, तुम्हें मरना नहीं है, तुम्हें तो जीना है और लोगों को ये बताना है कि कैसे एक क्लाउडियस ने साम्राज्य के चलते मेरे पिता की हत्या की और कैसे मैंने अपने पिता की मौत का बदला लिया, तुम्हें इसलिए जीना है। और जो प्रिंस ऑफ नॉर्वे है वो युद्ध के लिए आता है यहाँ पे डेनमार्क में लड़ने के लिए, चलो भैया लड़ते हैं। अब जब वो आके देखता है तो यहाँ क्या तो किंग भी गायब, किंग की भी डेथ हो चुकी है, प्रिंस की भी डेथ हो चुकी है, ठीक है, तो अब लड़ें किससे? तो होरेशियो वहाँ पे होता है, होरेशियो उसे सारी स्टोरी बताता है कि क्यों Hamlet ने क्लाउडियस को मारा, कैसे राजा Hamlet की डेथ हुई, सारी स्टोरी बता देता है। तो उसके मन में, प्रिंस ऑफ नॉर्वे के मन में Hamlet के लिए इतना सम्मान होता है कि जब उसका फ्यूनरल होता है ना, अंतिम संस्कार जब होता है Hamlet का, तो जैसे एक सोल्जर का होता है, जैसे एक सोल्जर का सम्मान होता है, इस तरह से उसका अंतिम संस्कार किया जाता है। तो दोस्तों ये प्ले यहीं पे एंड हो जाता है और ये कहानी ख़त्म हो जाती है। तो दोस्तों आज की वीडियो को हम यहीं पे स्टॉप करते हैं और मिलते हैं फिर अगली वीडियो में। Thank you, thank you so much.